Hello friend, this is Mukesh from Unacademy. आज हम laxmikanth सीरीज का जो है लेक्चर नंबर फोर पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको तीन लेक्चर पढ़ा रखे हैं। आज का हमारा टॉपिक होगा प्रियम्बल। प्रियम्बल को समझेंगे। इसमें से दो क्वेश्चन जो हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो अल्टरनेट ईयर पे आते रहते हैं और काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन भी रहता है। तो उन क्वेश्चनों को भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे एड्रेस करेंगे। तो फटाफट जुड़ जाइए और अपने नोट्स जरूर बनाते रहना इस सीरीज़ का। इस सीरीज़ से आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। अगर हम प्रियम्बल की बात करें तो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन, जो अमेरिका का संविधान था, वो पहला ऐसा संविधान था जिसमें प्रियम्बल का क्या था, प्रावधान था। और सेम वैसा ही प्रावधान क्या करा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी भारत के हमें संविधान में भी मिलता है। क्लियर। जो हमारी Constituent Assembly थी उसने भी एक प्रियम्बल की क्या करा, यहाँ पे एक पेशकश करी। अगर हम कहें एन ए पालकीवाला, ये क्वेश्चन एक बार उत्तर प्रदेश पीसीएस में आज रखा है। इनके अनुसार जो प्रियम्बल होता है, ठीक है, जो आपका प्रियम्बल होता है उसको क्या बोलते हैं, identity card of the constitution बोलते हैं। जिस तरीके से हमारा आइडेंटिटी कार्ड होता है, हम अपने आइडेंटिटी कार्ड को देख के या किसी और को दिखा के पता कर सकते हैं कि भाई ये हमारा नाम क्या है, हमारा एड्रेस क्या है, डेट क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है। इसी तरीके से अगर आपको संविधान के बारे में बहुत ही जल्दी पता करना है कि भाई ये संविधान क्या कहता है, तो उसका प्रियम्बल पढ़ लो, उससे आपको पता चल जाएगा कि उसका संविधान उस देश का क्या कहता है। तो पालकीवाला ने एकदम सही बोला था कि प्रियम्बल क्या है, एक तरीके से आइडेंटिटी कार्ड है। किसका, कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का आइडेंटिटी कार्ड है। ये समझ में आ गया। तो अगर क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले प्रियम्बल किसके संविधान में मिलता है, तो भैया अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे पहले प्रियम्बल मिलता है। क्या भारत के कॉन्स्टिट्यूशन, भारत के संविधान में प्रियम्बल मिलता है? भारत के संविधान में बिल्कुल प्रियम्बल मिलता है। क्लियर। प्रियम्बल क्या है, हम अगर बात करें, the preamble of Indian Constitution is based upon the objective resolution. ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन मैंने आपको पहले ही बता रखा है, ये वही जवाहरलाल नेहरू वाला है, ठीक है, जो हमने लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू में पढ़ा था। तो अगर हम कहें कि हमारे जो प्रियम्बल है उसका बेस क्या है, तो प्रियम्बल का बेस क्या है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है हमारा प्रियम्बल का बेस है। और जिसको संविधान की निर्माण करने वाली असेंबली, जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बोलते हैं या Constituent Assembly बोलते हैं, उसने जो है इसको अडॉप्ट किया था। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवां अमेंडमेंट, ये बयालीसवां अमेंडमेंट वही अमेंडमेंट है जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी बोला जाता है। मैंने आपको शुरुआत के लेक्चर में बताया था। तो प्रियम्बल में कुछ शब्द क्या करे, जोड़े गए बयालीस में संविधान संशोधन के द्वारा। वो कौन-कौन से शब्द थे? सोशियोलॉज, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। ये क्वेश्चन कम से कम नहीं तो 10 बार क्वेश्चन पूछ रखा है 5 साल के अंदर, समझ में आया? कभी लोअर में पूछ लेंगे, कभी अपर में पूछ लेंगे, कभी आरओ में पूछ लेंगे कि भैया 42 में संविधान संशोधन के द्वारा हमारे प्रियम्बल में कौन-कौन से शब्द जोड़े गए थे। यानी कि ये ओरिजिनल जो हमारा प्रियम्बल था उसमें ये शब्द नहीं थे, ये बाद में जोड़े गए। कौन से? 42वें संविधान संशोधन के कारण। एक है सोशलिस्ट शब्द, दूसरा है सेकुलर शब्द और तीसरा कौन सा शब्द है? इंटीग्रिटी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मेरे ख्याल से सब बच्चों को ये आता ही होगा। अब यह है हमारा पूरा प्रियम्बल। अब अभी तक आपके दिमाग में चल रहा होगा कि भैया प्रियम्बल की इतनी बात हो रही है, प्रियम्बल होता क्या है? तो प्रियम्बल को पूरा आप चाहे याद भी कर सकते हैं और अगर आप याद नहीं करना चाहते हैं तो भी चल जाता है। लेकिन इस पूरे प्रियम्बल से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। एक बार जो है अगर हम प्रियम्बल को पढ़ें तो क्या लिखा है सबसे पहले, we the people of India, अर्थात ये किसको बता रहा है? पीपल ऑफ इंडिया के बारे में बता रहा है। पहला क्वेश्चन यही आता है कि प्रियम्बल किसको संबोधित करता है या किसके द्वारा लिखा जाता है, किसके परिप्रेक्ष्य में? पीपल ऑफ इंडिया के परिप्रेक्ष्य में। हम क्या करते हैं फिर, हमने जो है having solemnly resolve to constitute India into sovereign socialist secular democratic republic and to secure all its citizen. तो पहले अभी यहीं पे रुक जाओ, यहां तक देखो कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं। वो पूछते हैं कि हमारे संविधान में जो ये शब्द हैं इनका कर्म बताओ। तो पहले वो शब्द कौन से हैं, तो मैंने आपको याद करने का स्टाइल बताइए। ट्रिपल एस, तो 3 बार एस लिखो, फिर डी आर, ये है लगातार। पहले क्या है आपका सोवरेन, फिर सोशलिस्ट, फिर सेकुलर, डी से डेमोक्रेटिक, are से republic. Triple S D R code पर याद हो जाएगा। अब देखो कि आप कहोगे कि तीनों तो एस है, ये भी एस से शुरू हो रहा है, ये भी एस से शुरू हो रहा है, तो ये भी एस से शुरू हो रहा है। हमें पता कैसे चलेगा पहले कौन सा आएगा? तो आपको आप ऐसे करना है, जब ट्रिपल एस के बाद देखोगे इंग्लिश का अल्फाबेट आपको सभी को पता है ए बी सी डी। अब इस अल्फाबेट के क्रम में आपको क्या लगना है, ट्रिपल एस डी आर को लगाना है, लेकिन उल्टे क्रम में। अर्थात अगर हम बात करें एस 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 तीनों में कॉमन है, इसके बाद क्या आ रहा है, ओ आ रहा है, इसके बाद ओ आ रहा है, इसके बाद ई आ रहा है। ए बी सी डी ई में अल्फाबेट में उल्टे क्रम में लगाएंगे तो पहले क्या आएगा, ओ आएगा, ओ आएगा, लेकिन अभी क्या है दोनों का ड्रॉ हो रहा है। फिर आगे वाले शब्द में जाओ वी और फिर यहाँ पे सी, तो वी बाद में आता है, ठीक है, और यहाँ पे उल्टा क्रम लगाना है तो पहले कौन सा शब्द आएगा, सोवरेन शब्द आएगा, ठीक है, फिर सोशलिस्ट आएगा और फिर सबसे लास्ट में सेकुलर आएगा। तो इन तीन शब्दों में आपको कंफ्यूजन होता है, तो आप क्या करोगे, इंग्लिश के अल्फाबेट के अनुसार उल्टे क्रम में अगर आप इनको अरेंज करोगे तो हमेशा पहले क्या आना चाहिए, सोवरेन ही आएगा, फिर सोशलिस्ट आएगा, फिर सेकुलर आएगा। ठीक है, समझ गए। इनका क्रम बहुत बार पूछा है, कभी इसको आगे कर देते हैं, कभी इसको पीछे कर देते हैं, क्योंकि तीनों क्या है, एस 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 है। फिर उसके बाद पूछते हैं जस्टिस हम किस तरह का दे रहे हैं, हम दे रहे हैं सोशल, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल जस्टिस। कितने तरह का, सोशियो, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल। सोशियो और इकोनॉमिक जस्टिस हम देते हैं अपने directive principle of state policy से, मतलब राष्ट्र के नीति निर्देशक तत्व से। और जो पॉलिटिकल जस्टिस है ये हम देते हैं फंडामेंटल राइट के द्वारा। क्लियर। फिर उसके बाद लिबर्टी है किस चीज की, थॉट की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की एंड वर्शिप की। क्लियर। इक्वालिटी किसकी है, equality of the status and the opportunity and to promote among them all. Fraternity किसकी है, assuring the dignity of the nation in our constitution assembly this 26th November 1949। मतलब ये जो मैंने पहले बता रखा है कि हमने इसको कब अडॉप्ट किया था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया था अपने संविधान को। तभी 26 नवंबर को क्या है, नेशनल डे भी मनाया जाता है। सेम चीज मैंने बताई थी, याद करो, तो वही चीज है कि हमने किस दिन किया था। फिर उसके बाद क्या लिखा है, hereby adopt, enact and give to our self this constitution. अब लास्ट में क्या करते हैं, इन तीनों का क्रम पूछते हैं कि पहले अडॉप्ट आता है कि पहले इनेक्ट आता है या पहले गिव टू our self होता है। तो इसको तो आपको याद करना पड़ेगा, पहले क्या है, अडॉप्ट है, फिर इनेक्ट है, फिर गिव टू our self है। ठीक है, तो जहां जहां मैंने समझाया वहीं वहीं से क्वेश्चन आता है। तो जरूरी नहीं है कि आपको पूरा प्रियम्बल रटा हुआ हो, ठीक है, अगर नहीं भी हो तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, क्वेश्चन तोड़ सकते हो कि किस तरीके से क्या करते हैं वो क्वेश्चन पूछते हैं। समझ में आ गया। आगे बढ़े। प्रियम्बल, जब हमारा देश ने जब पूरा संविधान लिख लिया था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने इसे अडॉप्ट भी कर लिया था, 26 जनवरी 1950 में हमने सेलिब्रेट करा अपना, ठीक है। फिर उसके बाद जब हमारा देश आगे बढ़ता रहा तो काफ़ी जो है दिक्कत आई समझने में कि जो प्रियम्बल है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है कि नहीं है। पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया कि नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद केशवानंद भारती बोला कि हाँ है। फिर एक एल आई सी और का केस हुआ, उसमें बोला कि प्रियम्बल क्या है, जो है हमारे संविधान का अभिन्न अंग है। तो सबसे लास्ट वाला स्टेटमेंट क्या बोलता है कि प्रियम्बल हाँ बिल्कुल हमारे संविधान का क्या है, एक अभिन्न अंग है। इसी को आप याद कर चलोगे कि प्रियम्बल क्या है, is a integral part of the constitution. Clear. वो सीधे क्वेश्चन पूछेंगे preamble is a not a integral part, तो तुरंत काट देना, नहीं ये क्या है, इंटीग्रल पार्ट है। क्लियर। फिर दूसरा एक इस तरह का क्वेश्चन आता है, क्या प्रियम्बल हमें सोर्स ऑफ पावर, क्या प्रियम्बल को हम as a source of power और लेजिस्लेशन ले सकते हैं? क्लियर? तो बिल्कुल नहीं ले सकते। यहां पे बच्चे बोल देते हैं कि हाँ ले सकते हैं, आप खुद देख लो और क्रॉस चेक भी कर लेना आपने laxmikanth में यही वर्ड लिखा है, preamble is neither a source of power to legislate nor a provision upon the power of legislature. समझ में आ गया? इस सेंटेंस को याद रखना ऐसे का ऐसे ही। ऑब्जेक्टिव में क्या होगा बहुत बार पूछते हैं, प्लस में मैंने प्लस के कोर्स में से डिटेल में पढ़ाता हूं मैं, ठीक है, तो अभी इसको याद रखो। अब दूसरी बात, प्रियम्बल में जो इतनी सारी चीजें लिखी थी, अगर मान लो कोई प्रदेश वो आपको देता नहीं है तो क्या आप उसके खिलाफ कोर्ट में जा सकते हो? बिल्कुल नहीं जा सकते, जबकि फंडामेंटल राइट में जा सकते हैं। प्रियम्बल जो है जस्टिफिएबल नहीं है, नहीं है तो नहीं है, ठीक है। देखो साफ लिखा हुआ, it is not a justiciable, मतलब अगर इस आपका लग रहा है कि प्रियम्बल में जो लिखी चीजें हमें नहीं मिल रही हैं उसके खिलाफ आप कोर्ट में जाओ तो नहीं जा सकते। क्लियर? यहां पे भी बच्चे पता नहीं क्यों से जस्टिफिएबल मान लेते हैं। ये बात अलग है कि प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का इंटीग्रल पार्ट है, उसमें कोई मना नहीं है, ठीक है, लेकिन ये जस्टिफिएबल पार्ट नहीं है। The provision are not enforce in court of law, मतलब क्या कहते आप इसमें जो प्रोविजन लिखे हैं उनको इन्फोर्स कराने के लिए किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते हो। यहां तक क्लियर? काफी बच्चों की आंख खुली होगी, काफी बच्चे इन तीन पॉइंटों को गलत करते हैं, पता नहीं क्यों। अब गलत मत करना। अब है अमेंडेबिलिटी ऑफ प्रियम्बल। क्या संविधान में जो हमारा प्रियम्बल है, जो प्रस्तावना है, क्या वो अमेंड हो सकती है? तो अभी कॉमन सेंस से सोचो, अगर आपने ये नहीं भी पढ़ा है लेकिन आपको ये भी तो पता है कि अभी बयालीसवां अमेंडमेंट हुआ, बयालीसवें अमेंडमेंट में खुद शब्द ऐड करे, तो अगर नहीं हुआ होता तो बयालीसवें अमेंडमेंट से कैसे कर पाते? अर्थात प्रियम्बल अमेंडेबल है, ये साफ साफ आपको बता रहा है कौन सा बयालीसवां संविधान अमेंडमेंट। तो देख लो, preamble can be amended subjected to the condition that no amendment is done to the basic feature. बस शर्त यह है कि कोई भी अमेंडमेंट संविधान का बेसिक फीचर को खराब ना करे, तब तक आप अमेंडमेंट कर सकते हो। क्लियर? सही है और नो? और हमने अमेंडमेंट करके कौन से तीन वर्ड जोड़े थे, कमेंट बॉक्स में लिखना, अभी जो मैंने आपको पहली दूसरी स्लाइड में पढ़ाया था। तो हंड्रेड परसेंट जो है संविधान का प्रियम्बल क्या है, अमेंडेबल है, लेकिन शर्त यही है कि उसका बेसिक स्ट्रक्चर से कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, तो जैसे कि हमारा बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, फेडरल कंट्री है हमारी, ठीक है, रिपब्लिकन है, फंडामेंटल राइट्स हैं, ये सब क्या है हमारे बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, या बेसिक फीचर है किसके, संविधान के। और बाकी अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो मैंने प्लस की क्लास में ऑलरेडी आपको पढ़ाया है, वहां पे आप देख सकते हो।
अब देखो नीचे वही लिखा है, सो फार क्या है, अमेंडमेंट हो चुका है, बयालीस में अमेंडमेंट हुआ था। और देखो सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी तीन शब्द जोड़े थे। और ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है कि कौन से तीन वर्ड जोड़े थे, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी। और संविधान में जो इनका क्रम क्या है, ट्रिपल एस डी आर, याद रहेगा। सबसे पहले कौन सा आएगा, एस वाले सभी हैं, सोवरेन, फिर सोशलिस्ट, फिर क्या आएगा, सेकुलर, याद रखना। आ, फिर डी से डेमोक्रेटिक, आर से republic, triple S D R paper में याद रखना। अगला चीज देखो, इंग्रेडिएंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। अगर हम इस पे और डिटेल में अगर हम समझें तो कैसे समझेंगे, देखो first it indicate that the source of authority of the constitution, that is it state that the constitution has to derives its authority from the people of India. जो ये पीपल ऑफ इंडिया है, आप इसको याद करो, इसको अलग से ही एकदम। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया जो हमारा संविधान है वो पावर या अथॉरिटी कहां से लेता है, तो भैया हम लोग उसको देते हैं, we the people of India. ठीक है, तो पीपल ऑफ इंडिया पे ही आपका आंसर टिक होना चाहिए जब जब ये ऑब्जेक्टिव आए। दूसरी चीज, it define, uh, defines declared India as a sovereign, socialist, secular, democratic republic, triple S D R, वही चीज लिखी हुई है जो हम बार बार याद कर रहे हैं। अगला चीज, and it defined the objective which the constitution seek to promote such as justice, liberty, equality and fraternity. यही तो हमने करा था भैया। जस्टिस कौन कौन से थे, सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, से यस और नो। तो जो प्रियम्बल में लिखा है उसी के हेड को यहां पे लिख दिया है। ऐसी क्या था, लिबर्टी ऑफ थॉट एक्सप्रेशन, ऐसी क्या था, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, भाईचारा, ये सब था। तो ये सब क्या है, बेसिक इंग्रेडिएंट है हमारे संविधान के। सिग्निफिकेंस क्या है हमारे संविधान में प्रियम्बल होने से, क्या सिग्निफिकेंस है? देखो, एक बहुत बड़े जो है राजनीतिक फ्रेटर्निटी से बिलोंग करते थे, पॉलिटिकल साइंटिस्ट बोल सकते हैं, उन्होंने बोला था कि जो आपका संविधान में जो प्रियम्बल है ना, ये एक तरीके से होरोस्कोप है। होरोस्कोप क्या है? आप रोज सुबह अपनी अपनी राशि देखते हो, होरोस्कोप देखते हो, आज मेरे संग क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। तो उसी तरीके से के एम मुंशी साहब ने प्रियम्बल को बोला था, it is a horoscope of our sovereign democratic republic. ये हमारे देश की क्या बताती है, होरोस्कोप बताती है, ठीक है। क्योंकि अगर आप प्रियम्बल को ध्यान से देखें तो पूरी फिलॉसफी पता चल जाती है कि भैया किस तरीके का संविधान इंडिया का है, ठीक है ना।
The preamble is the basic philosophy and the fundamental values, political, moral, religious on which the constitution is the based. तो आप प्रियम्बल को पढ़ के बता सकते हो कि ये किन सिद्धांतों पे, किन फिलॉसफी पे, किस दर्शन शास्त्र पे चल रहा है, ये सब आपको कौन बताएगा, प्रियम्बल बताएगा। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपको याद होने चाहिए और ये क्वेश्चन भी पूछा है। मैंने पूरे प्रियम्बल के चैप्टर को पांच छह स्लाइड में आपको summary में करके बता दिया। आप खुद से भी जब चैप्टर पढ़ोगे तो इन पॉइंटों को ध्यान रखोगे और इन्हीं सबको क्या करोगे, अपनी laxmikanth में अंडरलाइन करोगे, या जो मैं प्लस में कराता हूं जैसे ऐसे गोला मार्क करना, इस तरीके से करोगे। क्लियर? सब चीज नहीं पढ़नी होती है। अब प्रियम्बल छोटा सा था, मुश्किल से चार पांच मिनट का था, आपको पता ही है, इतना ही है, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना है। अगर आप आपको प्लस के कोर्स में ज्वाइन करना है तो क्या क्या प्लस के कोर्स चल रहे हैं सभी को बता देते हैं। कंप्लीट प्रीलिम्स का कोर्स चल रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी को। इस ट्वेंटी ट्वेंटी का जो प्रीलिम्स में सारी चीजें क्या करा है मेरे द्वारा ही पढ़ाई गई हैं, आप इस बैच में अभी भी जुड़ सकते हो। ठीक है, बहुत टाइम है आपके पास, आपका प्रीलिम्स भी क्या है उसकी डेट एक्सटेंड होगी और आपको इस बैच से बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। सारी चीज़ तो सारी चीज़ मतलब इकोनॉमिक्स मैं ही पढ़ाऊंगा, polity भी, ज्योग्राफी भी, हिस्ट्री भी, करंट अफेयर भी, साइंस एंड टेक भी, इन्वायरमेंट भी, ये सारी चीज़ें आप मेरे द्वारा देखेंगे, रिकॉर्डेड वर्जन देख सकते हैं आप इसका। दूसरा, अगर आप मेंस की तैयारी अभी से करना चाहते हैं तो अभी भी कर लो, paper one, paper two, paper three, paper four लगा हुआ है, इन क्लास में जुड़ सकते हो आप। वैसे ये क्लास जो है दो हज़ार उन्नीस वालों के लिए है, लेकिन अगर अभी से आप जोड़ोगे तो आप दो हज़ार उन्नीस वालों के संग भी पढ़ सकते हो। और जब दो हज़ार बीस का बैच की मेंस की क्लासें अलग से होंगी। सोशोलॉजी ऑप्शनल अभी अगेन दो हज़ार उन्नीस वालों का चल रहा है, एक बार अलग से दो हज़ार बीस वालों का दोबारा आएगा तो दो बार पढ़ सकते हो। अगेन सोशोलॉजी की आंसर राइटिंग बैच चल रहा है, ये भी दो हज़ार उन्नीस बैच वालों का है, लेकिन इसमें दो हज़ार बीस वाले बच्चे भी आंसर राइटिंग कर रहे हैं। और ये सेम आंसर राइटिंग का बैच दो हज़ार बीस का भी स्टार्ट होगा जब दो हज़ार बीस का प्रीलिम्स हो जाएगा। अब आपको अगर दो दो बार पढ़ने का मौका मिल रहा है तो क्यों नहीं पढ़ो। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन ले लो आप लोग। बारह महीने के सब्सक्रिप्शन में आपको क्या क्या फायदा हो जाएगा देखो, बारह महीने के सब्सक्रिप्शन में पूरा प्रीलिम्स के सारे सब्जेक्ट आप मेरे से पढ़ सकते हो। बारह महीने के सब्सक्रिप्शन में आप पूरा जीएस का मेंस वन टू थ्री फोर दो बार पढ़ सकते हो। सोशोलॉजी ऑप्शनल दो बार पढ़ सकते हो। सोशोलॉजी ऑप्शनल की आंसर राइटिंग दो बार कर सकते हो, ठीक है। और फिर जीएस वन टू थ्री फोर इनकी भी आंसर राइटिंग मेरे साथ आप कर सकते हो। क्लियर। इसके बाद जो है इंटरव्यू के सेशन लेता हूं, वो भी मैं अपने आप खुद ही लेता हूं सिंगल इंडिविजुअली। तो आपको बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेने से इतना ज़्यादा फायदा हो रहा है और बारह महीने की फीस जो है मात्र जो है तिरसठ सौ रुपये है। क्लियर।
तिरसठ सौ रुपये में अगर आपको इतनी सारी चीजें मिल रही हैं विथ क्वालिटी एजुकेशन, कोई से भी मेरी स्पेशल क्लास देख सकते हो। रोज मेरी क्लास स्पेशल क्लास 9 बजे आती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। वहां आप जाके आप देख सकते हो कि किस तरीके से प्लस में पढ़ाया जाता है और किस तरह की मेरी टीचिंग स्टाइल है। मेरे नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो और पूरे पूरे उत्तर प्रदेश के कितने भी बड़े इंस्टीट्यूट के नोट्स से कंपैरिजन कर सकते हो कि किसका नोट्स बढ़िया है। ठीक है, मैं तो आपको खुली छूट देता हूँ, कोई सा भी मेरा कोर्स, कोई सा भी कोर्स की आप क्या कर सकते हो, कंपैरिजन कर सकते हो आप। फिर उसके बाद खुद ही आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे मैं किस लेवल का आपको पढ़ा रहा हूँ। यहाँ पे जो है 24 महीने की फीस भी कितनी है, पिचहत्तर सौ रुपये है, तो बल्कि ये ज़्यादा और अच्छा पड़ता है आपको। आपको मेरे इन सारे कोर्स से जुड़ना है तो वहाँ पे फीस जमा करने से पहले एक रेफरल कोड का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे एम के एस लाइव लिखना है बच्चों। क्या लिखना है? एम के एस लाइव लिखना है। इसके बाद ही आपको फीस जमा करनी है। एम के एस लाइव लिख के अप्लाई कर देना। आपको कैसे पता चलेगा एम के एस लाइव अप्लाई हो गया? जब अब आपको फीस में 10% डिस्काउंट मिल जाए तो इसका मतलब आपका रेफरल कोड अप्लाई हो गया है। उसके बाद क्या कर देने, फी पे करनी है। बिना रेफरल कोड अप्लाई किए फी जमा नहीं करनी है। टाइप करने के बाद रेफरल कोड उसे अप्लाई भी करना पड़ता है। ठीक है, तो अगर आप मेरे कोर्स से जुड़ना चाहते हो तो आप जो है M K S live referral code use करो, प्लस की क्लास में मिलेंगे और, और भी अच्छी तरीके से क्या करेंगे, पढ़ेंगे। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। Unacademy प्लेटफॉर्म में क्या है, बहुत अच्छी टीम है और ये टीम आपका सिलेक्शन बहुत आसान करा सकती है। आप बस थोड़ा क्या करो, अपना परसेप्शन बदलो। ऑनलाइन एजुकेशन में बहुत आपको कम रुपए में बहुत ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं। कोई भी क्लास छूट जाएगी आपकी तो आप रिकॉर्डेड वर्जन देख सकते हो। अगर आप जॉब वाले हो तो भी अपने टाइम के अनुसार अपने लेक्चर को शेड्यूल कर सकते हो। तो इतनी ज़्यादा जो है सुविधा आपको मिलती है। ऊपर से भारत की सबसे अच्छी जो टीम है यहाँ पे, वैसी टीम कहीं पे भी आपको मिलेगी नहीं। तो इस टीम के साथ आइए, जुड़िए और क्या करिए, अपना सिलेक्शन लिए। Thank you very much, have a good day and God bless you.